जिस तरह UPI से भुगतान करना आसान हुआ है, उसी तरह अब किसानों को और छोटे दुकानदारों को कर्ज लेना आसान होगा। किसान और छोटे व्यापारी आज भी कर्ज के लिए लोकल ब्रांच बैंक नेटवर्क पर निर्भर हैं। इस समस्या को खत्म करने के लिए RBI ने इनोवेशन हब और फिनटेक डिपार्टमेंट के साथ मिलकर पब्लिक टेक प्लेटफॉर्म फॉर इंफॉर्मेशन फाइनेंशियल क्रेडिट को विकसित किया है। RBI कृषि और एसएमई MSME कर्ज के लिए इस प्लेटफॉर्म को बढ़ावा देना चाहता है। क्या प्लेटफॉर्म है, कैसे लागू होगा?
ये नई पहल है। एक तरफ देखिए, रिजर्व बैंक कर्ज के प्रवाह को रोक रहा है, अनसिक्योर्ड क्रेडिट को रोक रहा है, बैंकों और वित्तीय कंपनियों को, फिनटेक को इस बात के लिए रोक रहा है कि वो कर्ज ना दे। दूसरी तरफ उसके दिमाग में ये भी चिंता है कि कर्ज का प्रवाह बढ़ाया जाना चाहिए, छोटे लोगों पर, किसानों के पास कर्ज का प्रवाह देना चाहिए। स्पष्ट नहीं कि इसमें अनसिक्योर्ड और सिक्योर्ड कितना होगा, लेकिन एक नया प्लेटफॉर्म बनाया गया जिसका नाम PTPFC है, पब्लिक टेक प्लेटफॉर्म फॉर फाइनेंशियल क्रेडिट। यहाँ कर्ज देने वाले यानी बैंक और वित्तीय संस्थाएं और वो जो स्टार्टअप, जो फिनटेक स्टार्टअप हैं, वो एक साथ काम करेंगे और एक UPI जैसी व्यवस्था के तहत क्विक केवाईसी के जरिए छोटे कारोबारियों को, दुकानदारों को को कर्ज पहुंचाने की कोशिश करेंगे, उन्हें कर्ज पहुंचाएंगे। इसमें मुख्यतः एग्री एग्री लोन होंगे, किसान क्रेडिट कार्ड होंगे, छोटे आकार के MSME लोन होंगे, यानी जो छोटे कारोबारी है, बहुत छोटे माइक्रो कारोबारी हैं, उनके उनके कर्ज की और इस तरीके के अन्य उत्पाद इस प्लेटफॉर्म के जरिए बेचे जाएंगे। अब इसे देखने के बाद आपको लगता लगेगा कि रिजर्व बैंक एक हाथ से अनसिक्योर्ड क्रेडिट को रोक रहा है और दूसरे हाथ से प्लेटफॉर्म को बना रहा है, जहां से फिर उसी तरीके की क्रेडिट की बढ़ोतरी की बात होगी। लेकिन दबाव केंद्रीय बैंक पर यह है कि भारत में आ, में बहुत सारे आ, सारे किसान आज भी मनी लेंडर्स पर, महाजनों से कर्ज लेते हैं। करीब 30 परसेंट से ज़्यादा किसान गांव में छोटे किसान ऐसे हैं जिनकी पूंजी की ज़रूरतें वहाँ के मनी लेंडर्स पूरी करते हैं और जिन पर भारी ब्याज देना पड़ता है और शोषण भी होता है। और इन तक पहुँचाने के लिए डिजिटल लोन या डिजिटल क्रेडिट के अलावा कोई दूसरा बड़ा रास्ता, बेहतर रास्ता नहीं है।
ग्रामीण अर्थव्यवस्था की नब्ज बताने वाले ट्रैक्टर बिक्री के आंकड़े आ चुके हैं। चालू वित्त वर्ष के पहले नौ महीने में कमजोर रही ये बिक्री। पश्चिम और दक्षिण के प्रमुख राज्यों में बिक्री बहुत ज़्यादा घटी है। इस वजह से ट्रैक्टर की कुल बिक्री पिछले साल के मुकाबले अब तक चार फीसद कम है। सर, क्या बता रहा है ये ट्रेंड?
अब ग्रामीण अर्थव्यवस्था को लेकर अच्छी खबरें नहीं आ रही। किसान आंदोलन के बीच उसका एक दूसरा पहलू ये भी है और ये कहा जा रहा है कि ग्रामीण ग्रामीण इलाकों में अगर आय बढ़ रही है तो उसका रिफ्लेक्शन क्यों नहीं दिखता। ट्रैक्टर्स की सेल्स तब भी पिछले एक दो साल तक काफ़ी बेहतर स्थिति में थी, पर जो ताजे आंकड़े आए हैं उनमें पहले नौ महीने में ट्रैक्टर्स की सेल्स में तेज गिरावट आई है, चार परसेंट से ज़्यादा की गिरावट आई। हालांकि ट्रैक्टर छोटे किसानों के लिए नहीं है, लेकिन बड़े किसानों में भी जहां ट्रैक्टर की रेगुलर बिक्री और खरीद होती थी। और एक बात ध्यान रखना जरूरी है शुभम कि ट्रैक्टर केवल ग्रामीण इलाकों में कृषि कामों के लिए भी ही नहीं लिए जाते, इसके साथ कंस्ट्रक्शन में और बहुत सारी गतिविधियों में भी इनका इस्तेमाल होता है। तो ट्रैक्टर एक किस्म का इन्वेस्टमेंट है, ट्रैक्टर एक किस्म की सर्विस है जो किसान अपनी खेती के इक्विपमेंट के तौर पर भी करता है और उसे किराए पर उसके ले जाकर उससे बहुत सारी और भी आ, कमाई करने की कोशिश करता है। ट्रैक्टर की सेल्स घटने का मतलब ये बताता है कि गाँव में खेती में भी डिमांड नहीं है और कमाई नहीं हो रही, और ट्रैक्टर से की मदद से की जाने वाली अन्य गतिविधियाँ जहाँ इसका इस्तेमाल होता है वहाँ भी शायद मांग टूट रही है, और ये पूरी ग्रामीण अर्थव्यवस्था में, में गिरावट का संकेत है। महाराष्ट्र जो सबसे महत्वपूर्ण राज्य है, जहाँ पर काफ़ी बड़ा हिस्सा खेती के तहत आता है, ट्रैक्टर्स की बिक्री होती है, वहाँ तैंतीस परसेंट की, की गिरावट आई है ट्रैक्टर की सेल्स में। कर्नाटका में करीब करीब इक्कीस परसेंट की गिरावट है, तेलंगाना में करीब करीब छत्तीस परसेंट की गिरा, की गिरावट दिखाई दे रही है। इन प्रमुख कृषि आधारित राज्यों में जो गिरावट दिख रही है ट्रैक्टर की सेल्स में, वो ग्रामीण अर्थव्यवस्था के बारे में चिंता बढ़ाती है और किसान किसान नाराज किसानों से और, और सरकार से बेहतर कीमत मांगने की कोशिश करते हुए किसान किसानों को संभालने में सरकार के लिए और भी चुनौती बन सकती है।